किसानवायों नमस्कार हम खड़े हैं धान के एक खेत में जिसमें सीधी बिजाई की गई है धान की यह हमारी एक नई किस्म है पूसा 1850 जिसमें की जो जोका रोग यानि ब्लास्ट की बिमारी बिल्कुल नहीं लगती है उसी के लिए संभा मस्तूरी जो बहुत प्रचलित किस उसका सुधार करके इसको बनाया गया है इसकी बुवाई 18 जून को की गई थी और धान की सीधी विजाई हम लोगों ने तर बतर विदी से की थी पहले खेत में पानी लगाने के बाद बत्तर आ गया उसके बाद खेत की अच्छी तरह से जुताई करके पाटा लगा करके और बढ़िया आंकरण हुआ जैसा कि आप असल देख रहे हैं इसमें कहीं कोई गैप नहीं है तो जब हम धान के सीधी विजाई के प्रबंधन की बात करते हैं तो इसमें इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि इस तरह की कवी स्थिती पैदा हो जाती है तो आपको तुरंत नि जाई में हमको बर्कार रखनी है तो कर एक बार जैसे माली जांकरण ठीक नहीं होता है तो उसमें जब बुआई के बाद फसल करीब 25-30 दिन की हो जाती है उसमें फुटाव हो जाता है तो उसमें खेत में पानी लगा करके और ऐसी जगों पे जहां पे कल्ले फुटे हूं पौधों को उखाड करके उनको फाड करके और दुबारा उनकी रुपाई कर दीजिए तो इसे जो खेत में गैफ है वो पूरा भर जाएगा और आपकी पैदावार बहुत अच्छी आएगी अब इसमें इस खेत को देख करके कोई भी आदमी यह नहीं कह सकता है कि धान की स करीब तीन जार रुपे के आसपास रुपाई का खर्चा बचता है पानी की बचत 35 प्रतसत के आसपास होती है और इससे जो है हमारा वातावरान के ऊपर भी इसका सकारात्मक वहाव पड़ता है कुछ समस्याएं है धान की सीदी विजाई में जैसे खर्पतवार नियंतरन सबसे बड़ी चुनौती है और इसके लिए बुआई के तुरंत बाद 72 घंटे के अंदर पेंडी मितलीन का शिड़काव किया जाता है और करीब जब फसल 20-22 दिन के हो जाती है तो उसमें हम नामनी गोल्ड का शिड़काव करते हैं इससे नियंतरन पुरा अच्छी तरह से हो जाता है